The ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। मुझे भी लगता है कि बाय 2030 देश के बहुत सारे लोग solar power को अपनाएंगे, अडॉप्ट करेंगे। बट इसका बेसिक 101 क्या होता है, क्योंकि द रियलिस्टिक ट्रूथ इज अगर आप ऑलमोस्ट 2 लाख का खर्चा कर रहे हो, हर किसी को जानना है कि इस गाड़ी के अंदर क्या है, मैं क्यों 2 लाख का खर्चा कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो एग्जैक्टली मतलब ब्रेक डाउन कीजिए कि how does a solar cell work. शायद आपकी शुरुआत आपको यहाँ से करनी चाहिए कि traditional power, how does that work. जो बिजली हम अब यूज़ कर रहे हैं हमारे घर पे, जो कोयले से बनती है, लॉजिक क्या होता है, कोयला निकलता कहाँ से है, uh, वहाँ से शुरू करते हैं।
ठीक है, तो आ, जो अपनी खदानें हैं, जैसे इंडिया में उड़ीसा, बिहार, झारखंड वाला जो एरिया है, आ, यहाँ पे ट्रेडिशनली कोल काफ़ी अवेलेबल था। एंड सबसे पहले ये आ, लगभग नाइनटीन हंड्रेड्स में डिस्कवर हुआ था। सबसे पहला पावर प्लांट हमारा टाटा ने लगाया था, वो हाइड्रो इलेक्ट्रिक और थर्मल पावर प्लांट्स डल रहे थे। आ, तो ट्रेडिशनली ग्लोबली भी ऐसा ही हुआ है कि दूर जहाँ पे पानी अवेलेबल है, जहाँ पे कोयला अवेलेबल है, वहाँ पे बड़ा पावर प्लांट लगाए। पोल्यूशन बहुत होता है, अगर आप मध्य प्रदेश में सिंगरौली जैसे जगह पे जाओगे तो कैंसर हो रहा है, जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं, जो काम कर रहे हैं। तो दूर शहरों से दूर पावर प्लांट लगाए, तो वो पावर जनरेटर होते हैं, वहाँ से जो हम हाईवे पे बड़ी बड़ी केबलें देखते हैं उससे उस वो ट्रांसमिशन आ रहा है। और फिर बड़े शहरों में जो छोटे छोटे सब स्टेशन हम देखते हैं बिजली विभाग के, तो वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं पावर का, हर घर हर बिल्डिंग में आ, बिजली वो पहुँचा रहे हैं। आ, ये तीन पार्ट में बिजली का जो पूरा सेक्टर है डिवाइडेड है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि वो, तो इसको सेंट्रलाइज पावर बोलते हैं। जो सोलर है उसकी इमेंस पावर ये है कि वो डिसेंट्रलाइज्ड है। अब आप हर घर पे आप सोलर लगा सकते हैं। इसके से क्या हो रहा है, जो आ, आपके मतलब एक तो कोयला तो नहीं चाहिए, पोल्यूशन तो फ्री है ही, बट जो आपके सारे लॉसेज होते हैं, आप एक तरफ से दूसरा बिजली ला रहे हो, ठीक है, तो एनर्जी आपकी वेस्ट होती है, राइट। आप एक जगह से मतलब जैसे पेट्रोल कंज्यूम करते हो तो कोई भी चीज़ एक जगह से दूसरी जगह आ रही है तो एनर्जी का जो वेस्टेज है वो सोलर में नहीं हो रहा। अभी आ, इंडिया में अगर हम देखें, मैं थोड़ा सा हट के जस्ट टॉपिक से बताऊं, फ्यूचर अगर हम आ, थोड़ा सा देखें तो ईवीज हम ज़्यादा यूज़ करना शुरू करेंगे।
श्योर।
किसी किसी के भी घर में बिजली का कंजम्पशन कम नहीं होता, ओवर टाइम बढ़ता ही चला जाता है, राइट। जैसे प्रॉस्पेरिटी आती है, आपका घर, आपकी इनकम, आमदनी बढ़ रही है, आप ज़्यादा खर्चा करना शुरू करते हैं।
अब गवर्नमेंट के पास में पैसा नहीं है वो इंफ्रास्ट्रक्चर को पूरा उखाड़ के फिर से नया डालने का, तो वो उसमें कुछ ना कुछ छोटे छोटे रिपेयर रिपेयर करते चले जाते हैं। इसलिए जो हमारे रास्ते खुदे हुए होते हैं, क्योंकि वो हर तीन साल में बोलते हैं अरे यार लोगों की ना बिजली की डिमांड कम हो गया, वो कस्टमर को लाइक वोटर को तो नहीं बोल सकते कि तुम बिजली कम कंज्यूम करो, तो बैठ के ना आपके रास्ते खोदते रहते हैं, बिजली की तारें डालते रहते हैं, क्योंकि वो अब वो रिपेयर मोड में है। आ, पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है हमारे देश का। अब सोलर क्या करता है, सोलर आपके घरों पे, आपकी फैक्ट्री, वेयर हाउस, बिल्डिंगों की छत पे वहीं पे पावर बना रहा है। जैसे आप पानी की टंकी से पानी कंज्यूम कर रहे हैं, आपको दूर पाइप से नहीं आ रहा, आपने अगर बोरिंग का ही पानी अगर ले लिया है ना, तो आपको कहीं बड़ी बड़ी पाइपलाइन नहीं लग रही। वैसे ही सोलर कर रहा है इलेक्ट्रिसिटी के लिए। आ, हम उस पर आएंगे कि वो बिजली एक्चुअली बनती कैसी है, बट सोलर की बिगेस्ट पावर यही है कि जहाँ पे प्रोडक्शन है वहीं पे कंजम्पशन है।
कंजम हम्म।
एंड इसके वजह से गवर्नमेंट को अगर बहुत पैसा नहीं डालना पड़ा, वो गवर्नमेंट कहीं वो पैसा दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर में डाल सकती है।
मतलब जो पहले पावर जनरेशन के लिए डाल रही थी।
जो पावर जनरेशन के लिए डालना पड़ता था, ट्रांसमिशन के लिए डालना पड़ता था, डिस्ट्रीब्यूशन के लिए डालना पड़ता था। आप सोचिए ना, आ, हमारे केस में सोचिए बिहार से बिजली, बिहार में बिजली बन रही है, दैट इज़ प्रोडक्शन, वहाँ से मुंबई तक पहुंची, वो हो गया ट्रांसमिशन। अब मुंबई में अलग अलग छोटे छोटे अंधेरी में पहुंचे, अंधेरी से अंधेरी वेस्ट में पहुंचे, मेरी बिल्डिंग में पहुंचे, वो डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस हो गया। इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, इतना सारा पैसा लगता है इसके पीछे, इतना कोऑर्डिनेशन लगता है, आ, वो सारा सोलर से डिसेंट्रलाइज हो रहा है। आ, तो ये एक मैसिव स्ट्रेंथ है। ये काम कैसे करता है, इतना सिंपल क्यों है? ये टेक्नोलॉजी बड़ी पुरानी है। हमने जब पहली बार सैटेलाइट भेजा था, सत्तर साल पहले सैटेलाइट जब गया था, वो सेम सोलर की टेक्नोलॉजी आज भी है, बस थोड़ी सी क्वालिटी बेटर हो रही है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग थोड़ी सस्ती हो गई, but technology is pretty old.
हम्म।
And अगले तीस चालीस साल भी ये बदलने वाला है, क्योंकि ये बहुत ही फंडामेंटल फिजिक्स के ऊपर बेस्ड है। जो आइंस्टाइन ने बोला था कि वो E equal to M C square बोलते हैं, आ, ये उसी फंडे पे सोलर चलता है। तो अपने घर पे मैं अगर एक नॉर्मल घर middle middle class family assume करते हैं, भोपाल की अगर है, तो उनके घर पे अगर 200 स्क्वायर फीट की अगर जगह है, उस 200 स्क्वायर फीट में आप चार से पाँच solar panel बनाएंगे। जो एक हमारा डाइनिंग टेबल होता है दो मीटर बाय एक मीटर का, वो एक solar panel हुआ। ऐसे चार से छः solar panel लगा दिए 200 स्क्वायर फीट में, वो इतनी बिजली आपको दे सकते हैं। वो आपको लगभग ढाई सौ से साढ़े तीन सौ यूनिट बिजली देंगे हर महीने।
नॉर्मली कितनी लगती है?
एक घर आपका अगर बिजली का बिल कितना आ रहा है, छः रुपये आठ रुपये की आपकी बिजली है, आप अगर महीने में दो हज़ार तीन हज़ार की बिजली का बिल पे कर रहे हो तो आप तीन तीन सौ चार सौ यूनिट हर महीने कंज्यूम कर रहे हो।
हम्म।
ये 200 स्क्वायर फीट की जगह अगर आपकी छत पे है, आपने वहाँ solar panel लगा दिए, आपके पूरे महीने की बिजली जो आपको गवर्नमेंट से लेनी पड़ती थी वो अब हो गई ज़ीरो। इसमें एक क्वेश्चन ये आता है कि चलो दिन में तो बिजली बन रही है, रात को क्या?
तो इसके लिए एक ही सपोर्ट लगता है गवर्नमेंट से, वो एक पॉलिसी है, उसको बोलते हैं नेट मीटरिंग, जहाँ पे आपने दिन में आपको जितनी रिक्वायरमेंट थी उससे ज़्यादा बिजली बनाई और रात को आप गवर्नमेंट से बिजली ले रहे हो, तो आपने गवर्नमेंट जो डिस्कॉम है, जो पूरा उनका इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको आपने एक बैटरी की तरह यूज़ किया। दिन में एक्स्ट्रा बनाओ, आ, रात को उनसे कंज्यूम कर लो।
इसकी भी टेक्नोलॉजी होती है।
यार ये बस फंडा फिजिक्स का है कि ऊपर से मतलब जब पानी है या बिजली है वो नीचे बहेगी, तो ज़्यादा कुछ टेक्नोलॉजी लगती नहीं है इसकी।
हम्म।
टेक्नोलॉजी ऑलरेडी प्रेवलेंट है बहुत सालों से, गवर्नमेंट की पॉलिसी लगती है। एंड uh, मैं एक इंपॉर्टेंट मोमेंट मेरी जर्नी का अगर बताऊं, हम पहले इंडस्ट्रीज़ को सोलराइज करते थे। हमारी गवर्नमेंट ने 2020 30 दिसंबर को एक पॉलिसी निकाली जो गेम चेंजिंग पॉलिसी थी, and it was the first in the world, जहाँ पे ये नेट मीटरिंग जो कॉन्सेप्ट है उसको हमारी गवर्नमेंट ने एक राइट बना दिया, एक कंज्यूमर राइट बना दिया जो अगले 30-50 साल तक ना छेड़ नहीं सकते। जैसे संविधान में हमारे हमें कुछ राइट्स मिलते हैं, वैसे कंज्यूमर को एक नेट मीटरिंग का राइट बना दिया, क्योंकि पूरे गवर्नमेंट पे एक डिपेंडेंसी थी। और आ, मुझे तब तक लगभग छः सात साल हो गए थे इंडस्ट्री में, ये पॉलिसी ना हर स्टेट अपनी अपनी थोड़ी बदलती रहती थी, आ, तो बिजनेसेस कंज्यूमर्स उतना इन्वेस्ट नहीं कर पाते, क्योंकि डर लगा था कि यार आज मैंने पैसा डाल दिया कल क्या होगा। तो एक पॉलिसी की जो एक सर्टेनिटी लगती है आ, वो मिसिंग थी। जैसे जिस दिन ये पॉलिसी की सर्टेनिटी आ गई उस दिन से मार्केट बूम हो गया। मैं आपको बता सकता हूँ कि 2013 से 20 में जितना सोलर लगा होगा पूरा मिलके, उतना शायद से हर साल उसके बाद में लगा है, क्योंकि पॉलिसी की क्लैरिटी दे दी आ, उन्होंने।
हम्म।
तो कमिंग बैक के घर पे हमने दिन में बिजली बनाई, रात को गवर्नमेंट से हमने बिजली ले ली। महीने के एंड में आपको आपके बिल में ना आपने 100 यूनिट बनाए, 30 यूनिट आपने खुद खा लिए, 70 आपने भेज दिए, आपके बिल में लिख के आ जाएगा। एंड आपको सिर्फ अगर डेफिसिट है कि भाई मैंने तो नेट नेट दस ही यूनिट ज़्यादा लिए हैं गवर्नमेंट से, तो आपको सिर्फ उसके लिए पे करना है।
क्योंकि सोलार की वजह से इतनी ज़्यादा बिजली बनती है कि आप भेज भी सकते हो एंड यूजुअली कमी शायद होगी नहीं।
बनती है आपकी। सो एक ही कंसर्न है, आपकी छत कितनी बड़ी है। अगर आपके पास छत है और पैसे हैं आ, तो आपका बिल तो ज़ीरो हो सकता है।
अगर बारिश हो रही है और क्लाउडी मौसम है।
सो ये भी डाउट आता है लोगों को। सो बारिशों में कम बनेगी, ठंड में ठीक ठाक बनेगी, गर्मियों में काफ़ी बनेगी। बट इसलिए सोलर का परफॉर्मेंस हम एक एनुअल, एक पूरे साल के पीरियड में देखते हैं और उसका एवरेज हम उसके एवरेज डिस्कशन करते हैं। इंडिया तो बहुत ही ब्लेस्ड है। मतलब मैं अगर आपको कुछ स्टेटिस्टिक्स दूँ यहाँ पे, ऑस्ट्रेलिया में हर तीसरे घर पे सोलर लगा है, जर्मनी में हर पांचवें घर पे सोलर लगा है, हर दसवें घर पे सोलर लगा है, अमेरिका में, ब्राज़ील में है सात परसेंट घर पे सोलर लगा है। यहाँ पे तो उल्टा वेदर बहुत ठंडी वाले देश है ना ये, यहाँ पे बहुत क्लाउडी वेदर रहता है, यूरोप में आप देखें, यूएस में देखें, इंडिया तो बहुत ही सनी कंट्री है। आ, तो यहाँ पे तो मतलब बारिशों के बावजूद भी इतना ज़्यादा प्रोडक्शन है, इसलिए इंडिया में दुनिया की प्रॉब्ली सबसे चीपेस्ट बिजली बनती है सोलर से। आ, तो इंडिया को तो बहुत ज़्यादा एडवांटेज है।
क्या हम solar energy बनाकर दुनिया भर में एक्सपोर्ट कर सकते हैं?
एक्चुअली कर सकते हैं, गवर्नमेंट ट्राई कर रही है। आ, अभी तो हम खुद की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर रहे हैं, बट सोलर यहाँ पे लगा के क्या हम बांग्लादेश को भेज सकते हैं, क्या हम नेपाल को भेज सकते हैं? बिल्कुल। एंड एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ जो मल्टीपल गवर्नमेंट्स मिलके साथ में करने की कोशिश कर रही है कि जैसे आज यहाँ पे सुबह तो यहाँ धूप है, यहाँ बिजली बन रही है, हम अगर ऐसी पावर लाइंस, बड़ी बड़ी मोटी मोटी पावर लाइंस कनेक्ट कर पाए जो यहाँ से दुबई जा रही हैं, दुबई से यूरोप जा रही है, यूरोप से अमेरिका जा रही है, अमेरिका से जापान, जापान से घूम के फिर से हमारे पास आ गई, एक पूरा सर्कल हमने बना दिया। तो धूप कहीं पे आ रही है, क्योंकि हर हर जगह कहीं ना कहीं तो बारह घंटे धूप आती है, बाकी जो हमारी आ, मतलब अर्थ है वो अंधेरे में है, बिजली कहीं बन रही है, कंज्यूम कहीं और हो रही है, पूरी दुनिया इंटरकनेक्ट हो सकती है।
हम्म।
एंड ये लाइक चैलेंजेस होते ही हैं हर चीज़ में, बट किसी दिन हम ये ये करेंगे। एंड गवर्नमेंट ने ऑलरेडी काम करना शुरू कर दिया है इस चीज़ पे, छोटे छोटे पार्ट्स में करेंगे, बट बट ये होगा।
हम्म।
एंड इंडिया तो मतलब अभी हाइड्रोजन, जो ग्रीन हाइड्रोजन की बातें हो रही हैं, सोलर की बातें हो रही है, India will become a power exporter very soon.
Bhopal के शुक्ला जी के घर में जो बिजली बनती है वो कोई शेख यूज़ कर रहे हैं दुबई में, basically लॉजिक यही है।
हाँ, net net yes यस
पर भोपाल के शुक्ला जी के घर में बिजली कैसे बन रही है ये भी बताओ कि वो टेक्नोलॉजी होती क्या है।
हाँ, तो सोलर ना आपके जो किरणें आ रही हैं सूरज की, उससे आप धूप हटा दीजिए, जो किरणें आ रही हैं उस पर चलता है। जहाँ पे आपके किरणें गिरी, जो अंदर इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर ना करंट बन जाता है।
हम्म।
तो हर एक इतना छोटा सा भी आपका एक सोलर सेल है, आपने देखा होगा अपने जो पुराने कैलकुलेटर होते थे जिनमें बैटरी नहीं होती थी, बस धूप में लगा दो तो वो चलना शुरू होते थे, आपने देखा होगा, है ना।
हम्म हम्म।
सेम टेक्नोलॉजी, वो बस फोटोवोल्टिक सेल सेल बोलते हैं उसको, जो जो सूरज की किरणों पे चलता है, वहाँ से करंट इलेक्ट्रिसिटी बनना शुरू हो जाती है। अब आप जितने पैनल लगा दो तो आपको उतनी बिजली आ, मिलेगी। और ये अगर घर के कनेक्शन में आपने लगा दिया, जहाँ पे आपका जो मेन स्विच बोर्ड बोलते हैं, जहाँ पे गवर्नमेंट का मीटर लगता है, वहाँ पे आपको कनेक्ट करना है। इट इज़ दैट सिंपल, मतलब ज़्यादा लाइक एज अ कंज्यूमर ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है।
पर कॉस्ट ऐसी क्यों है? मतलब what is the most expensive part of manufacturing?
So solar module जो है आ, वही लगभग पचास परसेंट कॉस्ट उसकी हो जाती है। आ, उसके बाद में
Solar module जहाँ इलेक्ट्रॉन बैठता है,
जहाँ पे इलेक्ट्रॉन, जहाँ पे जहाँ पे किरणें गिरती हैं, जो एक ब्लू कलर की प्लेट लोगों ने देखी होगी आ, अपने पड़ोसी के घर पे शायद से, तो तो फिफ्टी परसेंट कॉस्ट उसकी है।
सोलर मॉड्यूल की। एंड यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि 95 परसेंट जो दुनिया का प्रोडक्शन है solar panel का वो चाइना से आता है। uh, और ये इंडिया की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए बहुत ही ख़राब है। uh, तो अभी सारी गवर्नमेंट सारे बिजनेसेस बहुत कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया में ही हम इनफ solar panel बना पाएँ कि खुद का भी हम कंज्यूम इंटरनली कर पाएँ और एक्सपोर्ट भी कर पाएँ।
मान लो अगर एनवायरमेंटल डैमेज हंड्रेड परसेंट की हो रही है आज 2024 में तो अगर हर घर ने एक्चुअली सोलार अपनाया भारत में तो कितना परसेंट घटेगा pollution?
हम्म हम्म हम्म।
If hundred percent is what it is right now, ten percent twenty percent ऐसे कुछ होगा?
आ,
मतलब सवाल में मेरा
नहीं बट मैं मैं समझ रहा हूँ काफ़ी बड़ा सवाल है बट मेरे पास थोड़े स्टेटिस्टिक्स मैं आपको देता हूँ। सो, जो भी हमारा कार्बन फुटप्रिंट है जहाँ पे हम बेसिकली पोल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं कार्बन वाला global warming के लिए लगभग एक चौथाई इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन की वजह से है।
वन ट्वेंटी फाइव परसेंट
ट्वेंटी फाइव परसेंट है इलेक्ट्रिसिटी की वजह से जिसमें से इंडिया में जो हम लाइक अगर सौ यूनिट बिजली के बनते हैं तो घर कितना कंज्यूम करते हैं? घर उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट कंज्यूम करते हैं। तो पच्चीस परसेंट का पच्चीस परसेंट अगर लेने जाएँ तो लगभग साढ़े छः परसेंट जो है आ, ये पोल्यूशन हम क्रिएट कर रहे हैं।
हम्म।
तो आई डोंट थिंक ये छोटी बात है। बाय इटसेल्फ मतलब एंड आप सोचिए ना वापस से पैसे नहीं लग रहे सरकार पूरी सुविधा दे रही है लॉन्ग टर्म सोल्यूशन है। आई आई थिंक इट्स अ क्या बोलते हैं वो क्रांति में ना पहला पत्थर यही है।
हम्म वही। दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।